इस्राइल और हमास में छिड़ी जंग के बाद से इरान समर्थित चरमपंती संगठन फिर अक्टिव हो गए है फिलिस्तीन के समर्थन में इन आतंकी संगठनों ने इस्राइल की नाक में दम कर दिया है गाजा में हमास लड़ाकों से लड़ रही इस्राइली सेना को इराक के प्रतिरोध गुटों का सामना करना पड़ रहा है इरान की छत्रशाया में फले फुले ये संगठन अब कट पुतली की तरह इरान के इशारों पर नाच रहे है ये संगठन इसराइल पर हमलावर है इराक के आतंकी संगठनों की बढ़ती सक्रियता ने इसराइली बलों की मुश्किले बढ़ा दी है इराक के इस्लामिक प्रतिरोध निसीरिया के इस्राइली कपजे वाले गोलान हल्ट्स में एक महत्वपूर्ण लक्ष पर हमला करने का दावा किया है अब बर भे ला सआरा के ब्रतिरोद ने बताया कि उसने ड्रोन से लक्ष पर हमला किया इतना ही नहीं इरानी प्रतिरोद ने दुश्मन के गड़ों में हमला जारी रखने की कसम खाई है साथ ही दावा किया कि लड़ाकों ने इसराइली कबजे का विरोध करने गाजा में लोगों का समर्थन में और फिलिस्तीनी नागरिकों के नरसंगहारों के जवाब में इस उपरेशन को अंजाम दिया इसके अलावा संगठन ने बताया कि युद्ध के लिए अमेरिका के लगातार समर्थन के विरोध में इराकी आतंकवाद विरोधी ताक्ते अरब देश और सीरिया में अमेरिका की सेन य ठिकानों पर हमला कर रही है इराग के आतंकी समू के लड़ाकों ने आतंकवाद विरोध पॉपुलर मोबिलाइजेशन यूनिट्स के गटबंदन वाले सेन ने अड़े पर हमले का जबरदस्त पलटवार किया इसराइली कबजे वाले इलाके के रणनीतिक लक्ष के खिलाफ ड्रोन हमला करने का भी दावा किया गया शनिवार को लाल सागर के उत्तरी सिरे पर इलीट बंदरगाह में महत्वपूर्ण स्थल पर हमले की जिम्मदारी ली दावा किया गया कि ड्रोन हमला कबजे वाले इसराइली साशन के खिलाफ प्रतिरोध में किया गया था बताया गया कि यह हमला इराकी संप्रभुता के गंभीर उल्लंगन और हशत अल शावी शिविरो पर हमले के जवाब में भी हुआ इससे पहले इराक के मध्य प्रांत बेबी लोन में खशत अल शावी लड़ाकों के सैन अड़े पर हवाई हमले में कम से कम एक वेक्ति की मौत हो गई तो वहीं आठ लोग बुरी तरह घायल बताएगे लिबनान के एरभी भाषा के अल मयादीन न्यूस चैनल ने दावा किया कि हवाई हमले ने रात बर बक्ताद के दक्षिड में कैसलो सैन अड़े को निशाना बनाया साथ ही बेस के मुखे एंट्री पॉइंट और हशद अलशावी से जुड़े एक कार्याले को निशाना बनाया दावा है कि यह हमला मानव रहित हवाई वाहनों से अंजाम पहुचाया गया आतंकी संगठन हशत अलशावी ने पुष्टी की कि उसके सैन अड़े के परिसर पर हमला किया गया है आंत्रिक मंत्राले के एक अधिकारी ने बताये कि विस्पोर्ट से उपकरण हथियार और वाहन प्रभावित हुए विस्पोर्ट के तुरंत बाद अमेरिकी सेना ने कहा कि इराक में कथित हमले के पीछे उसकी सेनाय नहीं थी वहीं दाय शातंकी समू से लड़ने के लिए बनी अमेरिकी नित्रतों वाले सेन इस गठवंधन ने भी बयान जारी कर कहा कि उसने इराक में उन इलागों पर हमला नहीं किया एहम बात ये है कि इराकी सेन ने अटे पर विस्पोर्ट ऐसे समय में हुआ है जब इराक में इसलामिक प्रतिरोध ने तब तक अपनी जवाबी कारवाई जयर रखने की कसम खाई है जब तक कि इसरायल गाजा में अपना नरसंगहार बंद नहीं कर देता बता दे कि बीते साल अक्टूबर की शुरुआत में इसरायल की ओर से गाजा में नरसंगहार युद शुरू करने के बाद से इराक की प्रतिरोधी संगठन इसरायली ठिकानों पर कई हमले कर रहा है कि अमुरूबर की नरसंगहा लैको की भीजबरा की ज़ा है जितने उनलेग गाज हने वी अगे में औरी रहा है